अपने प्रिज़ा नमस्कार मैं हूर आगी नी पांडे आप सबस्वागत करते अपनी किचेन में तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मतर चूरा की यम्मी टीस्टी और क्विक सी रेसिपी इसे बनाना जितना असान है खाने मे उसे दो लीजिए इसके बाद ये प्रिसेस चालू करिएगा तो तेल मैंने यहां पर गरम कर दिया और गरम तेल होने के बाद मैंने इसमें डाला हाफ टेबल स्पूर राई के दाने और वन फो टेबल स्पूर जीरा दोनों जो बच्छे से क्रैकल हो गया तो मैंने इसमें टाला एक मीडम साइस का प्यास थोड़े चोटे पर मोटे टुकडों में कटा हुआ और प्यास को हम दो मिनट के लिए पका लेंगे मीडम फ्रेम पे और इसके बाद हम एड़ करेंगे दो हरी मिच बीसे स्प्रीट की हुई और कुछ करीब रते इसे हमें चलारा नहीं है इ या तो अब फ्रॉजन मतर यूज करना चाहते तो फ्रोजन मतर भी यूज कर सकते हैं और यह जो मतर चूरा है यह फ्रेश मटर के दानों से ही बहुत ही टीस्टी यह लगता है और अगर आप मतर तोड़ा सॉफ्ट चाहे तो आप इसे पानी में बॉयल कर सकते तो यह आप बल्दिया करेंगे जैसे की मसाले अगरा फिलाल में यहां पर आड़ कर रही हो फ्रेस धरी धने का पत्ता थोड़ा सा फ्रेस धने का पत्ता मैं करेंगे इसी टाइम पर इस वक τाकि जो धरीया का फ्लेवर और वह सारा इसमें आजया और जब हम इसे पुहां में मिक्स करें त तो यहां पर धनिया का पत्ता मैंने लगपक एक चुड़ी चमच के लगपक आसपस एड किया था और इस पर एड कर दिया और इस पर आप टीबिल स्पून चोटी अली चमच जो होती है ना ती स्पून वाली वह हल्दी हाथ उससे मतलब हल्दी पॉडर हाफ टी स्पून और अच्छा से मेंगे। ही हम और अच्छी पर देंगे हम और हल्दी पका लेंगे हल्का सा ही मिनट के लिए शौर फे इस तरह पाई पाई होगा है और हम इसे थोड़ास और प्रेबर देंगे तो अब हमें से इक्स्रा शॉफ्ट करने के लिए ढग देना है एक बिए इसलो फ्रेम पे और इसकी बाद इसे ऑपन करके इस में आड़ा सब्सक्राइब निम्बो का रस इसे बहुत ही चटपड़ा बना देता है तो फिलाल मेरे मुँपे रिकॉट करते टाइम ही पानी हा रहा है तो यहां पे निम्बो का रच करने के बाद अच्छे सामने से कर लिया मेक्स और ढब करके हम उस दिर के गैस का फ्रेम बन करके छोड धियू